हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक और माइनर सेंसरी ऑर्गन के बारे में पढ़ेंगे, वो है nose. तो मैं अपने पिछले वीडियोस में बता चुका हूँ आपको कि मेजर और माइनर सेंसरी ऑर्गन्स क्या होते हैं। मेजर यानी कि प्रमुख और माइनर यानी कि जो प्रमुख नहीं है। तो हमारे जो पांच सेंसरी ऑर्गन्स हैं, आइज़, ईयर, nose, टंग और स्किन, यानी कि आँख, कान, नाक, जिह्वा और त्वचा। इन पांच में से आइज़ और ईयर्स को मेजर सेंसरी ऑर्गन बोलते हैं, मुख्य। क्यों बोलते हैं मेजर सेंसरी ऑर्गन? पहली बात तो ये कि लगभग हर काम में हमको इनकी ज़रूरत पड़ती है। अगर आप किसी व्यक्ति से मिलेंगे और उसके आँख या कान काम नहीं करते हैं तो आपको तुरंत पता लग जाएगा कि इस आदमी के आँख या कान या दोनों में प्रॉब्लम है। लेकिन जो नाक है यानी कि nose, टंग यानी कि जिह्वा और त्वचा यानी कि स्किन, ये अगर किसी व्यक्ति के ठीक से काम नहीं कर रहे हैं तो आपको तुरंत पता नहीं चलेगा कि उसकी स्किन या टंग या nose में प्रॉब्लम है। इम्पॉर्टेंट ये भी है, इनका अपना अपना function है, वो मैंने अलग अलग वीडियोस में बताया हुआ है, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं जितना आइज़ और ईयर का है। इसलिए टंग, nose और स्किन को माइनर सेंसरी ऑर्गन कहते हैं। तो आज हम nose के बारे में पढ़ेंगे, उसका स्ट्रक्चर क्या है, function क्या है और उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो सबसे पहले जो है हम nose के स्ट्रक्चर के बारे में हम पढ़ते हैं कि स्ट्रक्चर क्या है। तो जो आपके स्क्रीन में सामने जो है nose का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है जो हमारे काम का है, साइकोलॉजी के स्टूडेंट के काम का। साइकोलॉजी में जो है हमें इतने स्ट्रक्चर से काम चल जाएगा हमारा। तो हम देखते हैं क्या क्या है। हम नीचे से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले नेसल सेप्टम। नेसल सेप्टम ये होता है, आ, मेरी तरफ देखिए, ये नाक में जो बीच में जो हिस्सा होता है जो नाक को दो भाग में डिवाइड करता है, इसको नेसल सेप्टम कहते हैं। तो ये इसका काम है नाक को दो भाग में डिवाइड करना। और फिर जो है यहाँ पे जो है इसके ऊपर ये जो nasal cavity है, ये जो नाक के अंदर जो आप जो दोनों छेद दिखाई दे रहे हैं, ये अंदर की तरफ जब जाते हैं तो वहाँ पे काफ़ी जगह होती है, उसको nasal cavity कहते हैं। फिर इसके बाद में nasal cavity में ही जो है olfactory nerves होती हैं। ये जो छोटे छोटे ब्रांचेस जैसी दिखाई दे रही हैं आपको एंड में येलो में, ये olfactory nerves हैं।
फिर आप ये देख रहे होंगे Olfactory nerves जो है नीचे जो ब्रांचेस हैं ये ऊपर जाके एक होती जा रही हैं और फिर ये ब्रांचेस जो मिलके एक तने के जैसी हो गई। ये तने जैसे हैं, कई सारे तने और नीचे इनकी ब्रांचेस हैं। ये जो तने जैसे हैं इनको जो है ग्लोमेरुलस कहते हैं। ये क्या है, ये जहाँ पे जाके मिल रहे हैं इस प्लेट के ऊपर, उस जगह को ग्लोमेरुलस कहते हैं। तो ये जो ग्लोमेरुलस का क्या काम होता है कि कोई एक टाइप की जो स्मेल होती है उसको एक जगह ले जाते हैं। जैसे मान लीजिए कि गुलाब की स्मेल या किसी फूल की स्मेल, तो वो इकट्ठी होके नीचे सारी नर्व्स तो सारी इकट्ठी करेंगे स्मेल को, लेकिन ऊपर जाके वो सारी एक टाइप की स्मेल एक ही जगह हो जाएगी। अगर फूल की वो एक तरफ हो गई, अगरबत्ती की मान लीजिए दूसरी तरफ हो गई, ऐसे अलग अलग जो है जो है स्मेल्स अलग अलग हो जाती हैं। तो ये जो एक टाइप की स्मेल एक जगह जहाँ जाती है इस प्लेट में, उसको ग्लोमेरुलस कहते हैं। और ये पूरी जो इकट्ठी हो जाती है सारी स्मेल्स जिस प्लेट में होती हैं, उसको कहते हैं ऑल्फैक्टरी बल्ब। ये पूरा जो है ऊपर वाला हिस्सा येलो वाला प्लेट जैसा जो आपको दिख रहा है, ये ऑल्फैक्टरी बल्ब है। ये ऑल्फैक्टरी बल्ब से ये जो निकले हुए हैं ब्रांचेस टाइप की, ये आप देख रहे हैं एक हड्डी के बीच में से होके गई हैं। बीच में जो है आपको एक हड्डी दिखाई दे रही है प्लेट के ठीक नीचे, जिसमें से ये ब्रांचेस होके निकली हुई है। तो वो जो हड्डी है जिसमें से वो जो है ब्रांचेस निकल रही हैं, उसको कहते हैं Cribriform plate. Cribriform plate है ये। फिर इसके बाद में यहाँ से ऑल्फैक्टरी बल्ब से ऑल्फैक्टरी ट्रैक्ट निकलता है, ऑल्फैक्टरी ट्रैक्ट निकलता है। तो ये जो है ऑल्फैक्टरी ट्रैक्ट में जो है मिट्रल और या टफ्टेड सेल्स होते हैं। तो यहाँ पे जो सेल्स होते हैं उनका नाम मिट्रल या टफ्टेड सेल्स है। ये तो हुआ इसका स्ट्रक्चर nose का। अब काम कैसे करते हैं वो हम बात करते हैं। तो एटमॉस्फेयर से आपने सांस ली, हवा आई, वो आपके nose में गई और nose से जो है आपके nasal cavity में गई। यहाँ nasal cavity में जो है म्यूकस भी होता है, नमी भी होती है और बाल भी होते हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर भी होते हैं। तो यहाँ पे जो म्यूकस और हेयर लाइक स्ट्रक्चर है उनका काम यह है कि जो गंदगी है जो हमारे लंग्स में ना जाए उसको यहीं रोक लेते हैं। हम नहीं चाहते हैं कि जो हवा जो गंदी है या उसमें इम्प्योरिटीज़ हैं वो लंग्स में जाएं। तो इसलिए जो है नेचर ने, कुदरत ने हमारी नाक को बनाया ही ऐसा है कि नमी और बाल होते हैं वो उसको यहीं रोक लेते हैं। फिर हवा के साथ में जो है स्मेल्स डिफरेंट डिफरेंट तरह की आती हैं। स्मेल जो है बेसिकली केमिकल्स होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट केमिकल्स होते हैं। तो स्मेल जो है और कुछ नहीं, बस डिफरेंट डिफरेंट केमिकल्स का कॉम्बिनेशन है। आप जो परफ्यूम्स वगैरह भी यूज़ करते हैं उस परफ्यूम में भी केमिकल्स होते हैं। तो कोई भी केमिकल जो यहाँ पे आएगा उसकी जो है खुशबू को ये पहले olfactory nerves कलेक्ट करेंगी, कोई सा भी हो स्मेल सबको कलेक्ट करेंगी। फिर ये ऊपर जो है जाके एक टाइप की स्मेल एक जगह हो जाती है, जो मैंने आपको बताया था कि जैसे फ्रूट की मान लीजिए एक जगह हो गई, फ्रूट के साथ में हो सकता है आपको अगरबत्ती की भी स्मेल आ रही है, वो अलग हो जाएगी। फिर उसके साथ में आपको हो सकता है कि किसी जो है परफ्यूम की आ रही हो, कोई भी स्मेल हो सकती है। तो एक तरह की स्मेल यानी कि एक तरह की केमिकल्स, क्योंकि मैंने बताया कि जो स्मेल है वो केमिकल से बनती है, तो एक प्रकार की स्मेल यानी कि सेम टाइप की स्मेल एक जगह इकट्ठी हो जाती है और वो जगह है ग्लोमेरुलस। फिर जो सारी स्मेल्स यहाँ इकट्ठी हो जाती है जहाँ पे, उसको कहते हैं ऑल्फैक्टरी बल्ब। यहाँ से फिर ऑल्फैक्टरी ट्रैक्ट से जाती हैं जहाँ पे मिट्रल और टफ्टेड सेल होते हैं, और यहाँ से फिर ब्रेन में चली जाती है। सो ये स्ट्रक्चर और function हुआ एक तो स्मेल का। दूसरा जो हवा के ज़रिए कुछ इम्प्योरिटीज़ ना जाए, दूसरा function ये हुआ। तीसरा function ये हुआ कि जो एटमॉस्फेयर से हवा आती है वो हवा बहुत ज़्यादा गर्म या बहुत ज़्यादा ठंडी हो सकती है, और लंग्स में अगर वो बहुत ज़्यादा गर्म या ठंडी हवा गई तो वो नुकसान कर सकती है लंग्स को। इसलिए यहाँ पर ही उसको टेम्परेचर को रेगुलेट भी किया जाता है। जो हवा बाहर से आ रही है उसका टेम्परेचर यहाँ रेगुलेट भी किया जाता है। अगर गर्म है तो उसको थोड़ा ठंडा कर लिया जाता है, या म्यूकस टाइप का होता है वाटरी सब्सटेंस, वो उसको थोड़ा सा ठंडा कर देगा। और अगर वो ड्राई हवा है तो थोड़ा सा यहाँ से नमी भी आ जाएगी। अगर वो हवा बहुत ठंडी है तो बॉडी टेम्परेचर की वजह से यहाँ पे वो हवा थोड़ी गर्म हो जाएगी। तो टेम्परेचर रेगुलेशन भी होता है यहाँ पे, ये भी एक function है nose का। और देखते हैं क्या क्या function है इनके अलावा। तो सबसे पहला हम बात कर चुके हैं Olfaction यानी सेंस ऑफ स्मेल। जो हमें स्मेल आती है उसको Olfaction कहते हैं। ये नाक का बहुत मेन काम है। फिर जब हम बोलते हैं तो वो भी जो है कुछ हिस्से ऐसे होते हैं हमारी स्पीच के, वो नाक से बोले जाते हैं। आप कोई भी एक लंबा सा सेंटेंस बोलिए और नाक पकड़ के बोलिए, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि हाँ नाक का भी function है बोलने में। तो जो नाक से बोले जाते हैं कॉन्सोनेंट्स उनको नेसल क्लिक्स कहते हैं या क्लिक कॉन्सोनेंट्स भी कहते हैं।
फिर अगली चीज़ जो है वो है gustation एंड Olfaction, यानी कि gustation तो हुआ taste और Olfaction हुआ स्मेल, इनका भी आपस में संबंध है। जो टंग है और जो nose है इनको केमिकल सेंसेस भी कहा जाता है। टंग और nose को केमिकल सेंसेस भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि दोनों केमिकल्स के बेसिस पे अपना function करते हैं, चाहे taste हो या स्मेल हो, वो हमको केमिकल्स की वजह से पता चलता है। सो gustation और chemical, gustation and olfaction are chemical senses, एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात ये है, ये आपस में लिंक भी हैं, gustation एंड Olfaction. कैसे? जब आप खाना खाते हैं तो आप खाली खाने का taste नहीं लेते हैं, आपको खाने का स्वाद के साथ साथ खाने की स्मेल भी आ रही होती है। तो खाना जो है केवल मुंह से नहीं खाया जाता है, नाक से भी जो है उसका स्वाद लिया जाता है। अगर आप याद करें कभी आपको जब ज़ुकाम वगैरह हुआ हो, फ्लू वगैरह हुआ, जब नाक बंद हो जाती है, स्मेल आनी बंद हो जाती है, उस दौरान जब आप कुछ भी खाते हैं तो वो अच्छा taste नहीं करता, स्मेल अच्छी नहीं आती है। क्यों? वो इसीलिए नहीं आती है क्योंकि उस टाइम आपका Olfaction यानी कि स्मेल वाला हिस्सा काम नहीं कर रहा होता, केवल taste वाला काम कर रहा होता है। तो gustation और Olfaction एक साथ काम करते हैं, तो एक साथ काम नहीं कर पा रहे हैं, केवल gustation काम कर रहा है, इसलिए आपको खाने का पूरा taste नहीं आ रहा होता है। फिर ये दोनों केमिकल सेंसेस है, ये मैं आपको बता ही चुका हूँ, और टेम्परेचर रेगुलेशन nose में होता है, आपको ये भी बता चुका हूँ। अब जो है हम देखते हैं nose की कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में। एक होती है एनोस्मिया। एनोस्मिया क्या है कि या तो आपकी जो है स्मेल लेने की कैपेसिटी जो है वो बिल्कुल बदल जाए, या आप स्मेल्स में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाएँ, फ़र्क नहीं कर पाएँ। इस टाइप की जो प्रॉब्लम आती है स्मेल की nose के ज़रिए, तो उसको एनोस्मिया कहते हैं। अब ये अलग अलग जो है डिफरेंट डिफरेंट बीमारी के कारण भी हो सकता है, जैसे कि Alzheimer's disease, schizophrenia, diabetes, Huntington's disease, multiple sclerosis, Pick's disease, Parkinson's disease. Parkinson's disease में तो ये भी देखा गया है कि अक्सर पार्किंसन डिजीज़ होने से पहले ये जो स्मेल की प्रॉब्लम आने लग जाती है, जैसे प्रॉब्लम मतलब स्मेल प्रॉपरली आदमी नहीं कर पाता है पार्किंसन से पहले ही, तो ये कई बार इंडिकेशन भी होता है किसी किसी बीमारी का। फिर जो है ब्रेन इंजरी से भी हो सकता है एनोस्मिया, ब्रेन ट्यूमर या एन्यूरिज्म से भी हो सकता है। एन्यूरिज्म जो है कहते हैं जिसमें जो दिमाग की जो नसें होती हैं वो जो है फूल जाए या फट जाए तो उसको जो है एन्यूरिज्म कहते हैं, उससे भी हो सकता है। फिर हेड ट्रॉमा उससे भी हो सकता है, जैसे फ्रैक्चर हो गया सर में उसकी वजह से भी हो सकता है। तो कई कारण हो सकते हैं एनोस्मिया के।
तो इसलिए इसको हल्के में नहीं लेना चाहिए। अगर स्मेलिंग में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो ये सिर्फ स्मेलिंग की नहीं, कुछ और भी प्रॉब्लम हो सकती है। फिर एक चीज़ है dysosmia. Dysosmia means distortion of smell. Distortion का मतलब है विकृत हो जाना। कोई स्मेल है लेकिन वो जैसी है वैसी हमको नहीं लग रही, कुछ और ही लग रही है। तो ये कई तरह की कैटेगरी में हो सकती है। तो एक तो ये हो सकता है कि किसी चीज़ की नेचुरल स्मेल को हम पहचान ही ना पा रहे हों कि ये किस चीज़ की स्मेल है, ये भी हो सकता है। या ये भी हो सकता है कि कोई हमको स्मेल आ रही हो जबकि वो स्मेल वहाँ पे हो ही नहीं, ये भी हो सकता है। तो ये दोनों तरह की प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये कई तरह के जो है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होते हैं या उसमें डैमेज हो जाता है, उसकी वजह से भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये जो प्रॉब्लम्स हैं ये nose में Olfaction की प्रॉब्लम्स कहलाती हैं। तो ये हम एक्यूरेटली जो है स्मेल्स में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते हैं, या कोई स्मेल नहीं होती है तो भी हमको वो लग रही होती है कि स्मेल है। ये जो है की चीज़ है। फिर अगली चीज़ है olfactory testing, यानी कि स्मेल की टेस्टिंग। तो अगर जैसे आपको ज़ुकाम है, उस टाइम स्मेल नहीं आ रही है, वो तो नॉर्मल बात है, उसमें चिंता की बात नहीं है। लेकिन मान लीजिए कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है और फिर भी आपको स्मेल में प्रॉब्लम हो रही है और लगातार हो रही है, तो फिर जो है आपको अपनी टेस्टिंग करानी चाहिए। वैसे तो टेस्टिंग जो है कोई ज़्यादा मुश्किल चीज़ नहीं, घर पे भी कुछ चीज़ों से आप कर सकते हैं जो तेज़ ऑर्डर वाली या, या तेज़ स्मेल वाली चीज़ें हैं, उससे आपको पता लग जाएगा कि हमारे जो है olfactory सेंस में कोई प्रॉब्लम है या नहीं है। जैसे कि कॉफ़ी है, घर में होती ही है, मेंथॉल है, पेपरमिंट है, ये सब बड़ी ईजिली मिल जाती हैं। तो अगर आपको इनकी स्मेल आ रही है इसका मतलब nose ठीक है, नहीं आ रही तो इसका मतलब कुछ प्रॉब्लम है, फिर आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए कि क्या इशू है। आपको जो है सिर्फ उसको ऐसे रिजेक्ट नहीं कर देना, हाँ हाँ कुछ प्रॉब्लम होगी ठीक हो जाएगी, नहीं। हो सकता है कि कुछ ना हो, हो सकता है कि हो। तो जैसा कि हमने बात करी कि आपको जो है डिफरेंट डिफरेंट तरह के जो डिजीज़ेस हैं, उन डिजीज़ेस में जो है हो सकता है कि हमको जो है कोई प्रॉब्लम हो जाए आगे चल के। तो उस लिए जो है अगर हमको पहले ही हम चेकअप करा लेंगे तो फिर हमको वो इशू नहीं होगा। हमने तो पहले ही जैसे ही हमको कुछ प्रॉब्लम हुई हमने जाके तुरंत चेकअप करा लिया, तो डॉक्टर हमको बता देगा कि भाई ये कोई प्रॉब्लम है या नहीं है। कि जो भी प्रॉब्लम हो सकती है डॉक्टर को बेटर पता है कि है वो है या नहीं है, तो डॉक्टर अपना चेक कर लेगा और वो उसको बता देगा कि हाँ भाई ये प्रॉब्लम है या नहीं है।
तो इतनी चिंता की बात नहीं करनी है, एकदम से घबरा जाना है कि अगर कोई स्मेल नहीं आ रही तो कभी कभी वैसे ही हो सकता है, जैसे मैंने बताया जुकाम वगैरह है, लो लेवल का जुकाम है, उससे भी हो सकता है। आपको वैसे ही लगे कि हाँ नहीं आ रही है, चिंता नहीं करनी है, लेकिन अगर लंबे समय तक रहे और कोई रीज़न नहीं एग्जिस्ट करता है तो फिर जो है आपको उसको चेक कराना चाहिए, उसको जो है नहीं आपको हल्के में लेना चाहिए। So this is what is olfactory sense and olfactory testing is about. उम्मीद है आपको olfactory सेंस के बारे में जानकारी मिली होगी और ये आपके काम में आएगी। तो मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए। See you soon, bye, thank you very much.